Hello everyone, welcome back to my channel Nahid unique world. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ gajar ka halwa बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी। आज हम gajar ka halwa बनाएंगे बहुत ही जल्दी, बस दस मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा। ना ही इसके लिए हमें गाजर को घिसना है और ना ही मावा डालना है। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है, आप इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। सबसे पहले एक प्रेशर कुकर ले लेंगे हम, इसमें डालेंगे दो चम्मच भरकर देसी घी। इसमें देसी घी डालेंगे और जैसे ही देसी घी हमारा गर्म हो जाएगा, हम तीन हरी इलायची यानी कि छोटी इलायची इस तरह से लेकर उसमें डाल देंगे एकदम धीमी आंच पर। इसका फ्लेवर ताकि अच्छे से आ जाए। और यहाँ मैंने एक किलो गाजर को इस तरह से टुकड़ों में कट कर लिया है। आप चाहें तो अपने मनपसंद टुकड़ों में कट कर सकते हैं, चाहे आप लंबा भी कट कर सकते हैं। इसको हम डाल देंगे। जैसे ही हमारा घी गर्म हो जाएगा, हम गाजर को इसमें डाल देंगे और हाई फ्लेम पर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे घी के साथ, ताकि घी का जो अच्छा सा फ्लेवर है वो हमारी गाजर के अंदर आ जाए। इसको हम हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे पहले। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप दूध। ये फुल क्रीम मिल्क है, इसमें दूध डाल के हम प्रेशर कुकर में ढक्कन लगा देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं पहले। इसमें ढक्कन लगा के हम तीन से चार सीटी ले लेंगे ताकि हमारी गाजर अच्छे से गल जाए। इसको हम हाई फ्लेम पर ही रखेंगे। तब तक हम यहाँ पे साइड में ले लेते हैं दूध। मैंने यहाँ सात सौ एम एल दूध लिया हुआ है। इसको हम बॉईल करेंगे और इसको हमें गाढ़ा होने तक पकाना है। और इसको हम साइड से किनारों को छुड़ाते जाएंगे ताकि इसमें अच्छी सी रबड़ीदार हमारा दूध तैयार हो जाए। ये देखिए इसमें बॉईल आ गया है। इसको किनारों से छुड़ाते जाएंगे ताकि दूध बिल्कुल भी ना जले। ये देखिए हमारा दूध वन थर्ड हो गया है, अच्छा खासा कम हो गया है। और इधर देखिए हमारा प्रेशर कुकर में हमारी गाजर भी अच्छे से गल चुकी है। पहले मैं आपको चेक करके दिखा देती हूँ। देखिए अच्छे से हमारी गाजर गल चुकी है। अब इसको हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे। हमें ये दूध जो है इसको हमें ड्राई करना है। इसके लिए हम इसे पहले मैशर से अच्छे से मैश कर देते हैं। हमारी गाजर अच्छे से मैश हो गई है। दस से बीस सेकेंड में ये पूरे अच्छे से मैश हो जाएगी। देखिए हमारी गाजर अच्छे से मैश हो चुकी है और दूध भी ड्राई हो गया है अच्छा खासा। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच देसी घी। इसको फैला देंगे अच्छे से और इसमें अपना जो हम काजू और बादाम डाल रहे हैं पिस्ते के साथ, इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। नट्स फ्राई करने से इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया हो जाता है। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसमें हम गाजर डाल देंगे अपनी, जो हमने बॉईल करी है उसको हमने मैश कर लिया है। इसको डालकर हम भून लेते हैं। इसको अच्छे से हम भूनेंगे।
इसको अच्छे से भूनते हैं हाई फ्लेम पर और लगातार चलाना है। ये अच्छे से भुन रहा है। इसमें हम एक कप शक्कर डाल देंगे। आप अपनी पसंद से मीठा जैसा पसंद करते हैं वैसे ही कम या ज़्यादा शक्कर ले सकते हैं। एक कटोरी शक्कर बिल्कुल सफिशिएंट है एक किलो गाजर के लिए। इसको अच्छे से गर्म हो जाने देंगे जब तक हमारी शक्कर का भी पानी जो निकलेगा वो ड्राई करना है हमें। इसको अच्छे से भूनेंगे हम। और ये देखिए दूध इधर गाढ़ा हो चुका है, हमारी रबड़ीदार दूध बिल्कुल रेडी है।
लाल लाल सा पन आ गया ये।
इसको हम डाल देंगे गाजर में। ये देखिए कितना टेक्सचर इसका गाढ़ा हो चुका है। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और दो से तीन मिनट के लिए इसको हम मिक्स करेंगे हाई फ्लेम पर चलाते हुए। देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा gajar ka halwa लग रहा है देखने में। दो से तीन मिनट में हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया बिल्कुल बिना मेहनत के। ये देखिए इस तरह से इसमें बबल्स आने लगे हैं, यानी कि इसमें घी छूटने लगा है किनारों से। ये देखिए मैं आपको अपनी फिंगर से दिखा देती हूँ। साइड से देखिए इस तरह से इसमें घी छूटने लगा है, यानी कि हमारा gajar ka halwa बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है, अच्छे से ड्राई हो चुका है। हमारी बढ़िया सी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसको प्लेट पर हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए इसका परफेक्ट टेक्सचर आया बिल्कुल बढ़िया सा। और बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, आप जब चाहें इसको दस मिनट में बना सकते हैं। हमारी गाजर के हलवा की रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे video को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो के आने वाले नोटिफिकेशन आपसे कभी भी मिस ना हो। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.